तो सबसे पहले सभी सगाजनों को मेरा सेवा जोहार, जितने भी सगाजन मेरे YouTube channel पर आए हैं। तो जैसा कि हम कुमारा भिमाल पेन का सार यह पुस्तक थी जिसका हम अध्ययन कर रहे थे, और इसके जो लेखक हैं आचार्य मोतीराम कंगाली जी हैं, यह एक पुस्तक है। तो इसमें हमने कुमार भिमाल पेन का सार, जो कि पिछला वीडियो अपन ने भिमाल पेन की महिमा किया हुआ था, और भिमाल पेन का सार आज से अपन को स्टार्ट करना था। मैं इसका जो गोंडी में यह मंदिर के जो लिखा होता है वह नहीं बताता हूँ, जिससे कि आप वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं। मैं सिर्फ इसका भावार्थ बताते जाऊँगा आपको, जिससे कि आपको समझने में ज़्यादा आसानी हो। लेकिन हमको गोंडी भाषा के साथ समझने में अच्छा अपन को पता चलता जाएगा कि इसका अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ क्या होता है। तो इससे क्या होता है, मेरा वीडियो ज़्यादा बड़ा बन जाता है, इसलिए मैं इसका सिर्फ भावार्थ बस बता रहा हूँ। आप वीडियो को पॉज करके वह पढ़ सकते हैं। तो इसमें भावार्थ में क्या लिखा हुआ है, <clears throat> हे कुमारा भिमाल पेन, तू भूरा भूमिका का पुत्र, कोयतार माता का लाल, सैमाल राजा का नाती और सात देव सगा शाखाधारी मुराबी यानी मड़ावी गोत्र का वंशज है। मध्य गोंडवाना के बालाघाट जिले में स्थित बैयल लांजी गणराज बैयल लांजी गणराजधानी तेरा जन्मस्थल है। भीमगढ़ के राजा तू कोयतार माई यानी कि गोंडी धर्म माता का मुरावी पुंगार, मरावी पुंगार यानी कि लाल होता है। फिर उसके बाद यहाँ पर भी जाटो हिरवा केसी बाना मुठवा तम्मूर्क रे पंडरी पुंगार मुंगुर कुसार दाई सैलाक रे येरुंगे तम्मूके तम्मूक निवांग सुयुंग सेलार दाई कोतानोर आंधी मुरावी पुंगार। थोड़ी मुझसे अभी गोंडी भाषा आते अच्छे से आती नहीं है, तो इसलिए आप इसको देखकर आप खुद से ही देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। तो इसका भावार्थ क्या लिखा हुआ है, हे कुमारा भिमाल पेन, जाटवा हिरवा केसवा बाना मुठावा मुकासा, यह तेरे भाई और पंडरी माई पुंगुर माई मुंगुर माई कुसार माई तथा खेर माई यानी खेरो माता, यह तेरी पांच बहनें हैं। हे भीमगढ़ के राजा, तुम सभी कोयतार माता के पुत्र हो, ऐसा लिखा हुआ है। फिर यहाँ पर आप इसको जहाँ पर मैं कर रहा हूँ वो आप खुद से ही पढ़ लीजिएगा, इसका मैं भावार्थ बता देता हूँ। हे कुमारा भिमाल पेन, तू मानव समाज की सेवा करने हेतु लांजी गणराज्य से बेनगंगा, पेनगंगा, गोदावरी, पेंच समदूर, नर्मदा, तापी आदि परिक्षेत्र में हवा के समान आया जा जाया करता था। तेरा एकमात्र लक्ष्य मनुष्य मात्र के दुखों का निवारण करना यही था। हे भीमगढ़ के राजा, तू कोयतार माता का सदा फूलने वाला मुराबी पुंगार है।
मुराबी पुंगार जैसे कि हमने देखा था लाल है, है ना, जिसे अपन प्यार से माँ लोग हमको बोलती ना कि तो मेरा लाल है। तो अब यहाँ पर ये एक और मंत्र के साथ दिया हुआ है, आप इसको पढ़ लीजिएगा। इसका भावार्थ मैं बता देता हूँ। हे भीमा राजा, तू बारह गंगार पानी से स्नान कर लंगोट कसकर कोयावंशीय मानव समाज के दुश्मनों को मार भगाया करता था। तू हवा की गति से एक जगह से दूसरी जगह पर पहुँच जाया करता था, इसलिए हवा को तेरा वाहन कहा गया है। हे भीमगढ़ के भीमा राजा, तू कोयतार माता का मुरावी लाल है। तो यहाँ पर बहुत अच्छी बात कही जा रही है उनके बारे में कि वह अपनी जो कोयावंशीय के जो सगाजन हैं उनका दुखों का निवारण करने के लिए एक गांव से दूसरे गांव भी जाया करते थे। यह सब मानव समाज के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, जो कि आचार्य मोतीराम कंगाली जी ने इस पुस्तक में लिखा हुआ है। फिर उसके बाद यहाँ पर एक और आ, ये आया है, आप इसको देखकर पढ़ सकते हैं। बोना झीरी, चिखल खारी, नागवारी दाऊ, ये आप पढ़ सकते हैं। भावार्थ में बता देता हूँ। हे कुमारा भीमा राजा, तेरा रेन बसेरा बोदाल झिरी, चिखलखारी, नागलवाड़ी, नांदपुर, कोलीसर्रा और मरकानारा इन करंगू मसराम नामक राजा के गणराज्यों में था। तो मतलब कि यह जहाँ पर रहते थे वहाँ पर मसराम नाम का जो राजा थे उनके गणराज्य में रहता था। वहाँ पर बोदाल झिरी, चिखलखारी, नागलवाड़ी, नांदुर, कोलरसुर, ये सब यहाँ पर क्षेत्र थे वहाँ के। जिसकी रानी सोयाल माता तेरी दिन रात उपासना करती थी। तो जिनकी रानी कौन बताया जा रहा है कि सोयाल माता थी, जो कि दिन रात उनकी उपासना करती थी। तेरे ही आशीर्वाद से उसे पुत्र रत्न प्राप्त हुआ। हे कुमारा भीमा राजा, कोयतार माता का तू मुराबी पुंगार है। फिर यहाँ पर एक और आया है, इसको आप पढ़ लीजिए, मैं इसका भावार्थ बता देता हूँ। हे कुमारा भिमाल पेन, तू हमारा जीवन ज्योति है, दुखियों का राजा है। तू एक शक्ति है जो हमें बल प्रदान करता है। हम तेरी सेवा करने के लिए चैत्र माह की पूर्णिमा को तेरे ठाणे में घट ज्योति जलाते हैं, क्योंकि चैत्र पूर्णिमा के दिन तेरा जन्म हुआ था। तो यहाँ पर उनके जन्म की बात हुई है कि भीमाल कुमार भिमाल पेन का जन्म चैत्र पूर्णिमा के दिन हुआ था, ठीक है। उसी तरह नांदपुर गणराज्य के राजा करंगू मसराम का पुत्र आलीश्वर मसराम जो तेरा सेवक था, उसकी भी उपासना करते हैं।
तो इसमें यह भी बताया गया है कि एक और जो उनके जो सेवक थे, नानूपुर गणराज्य के राजा करंगू मसराम का जो पुत्र था आलूसुर मसराम, वह कुंवारा भिमाल पेन के कौन थे? सेवक थे। उनकी भी वो उपासना करते हैं। हे भीमगढ़ के राजा, तू कोयतर माता का मुरावी लाल है। तो यह सब बातें इस वीडियो में हुई हैं। तो अगर कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी करें। कैसी लगी आपको यह वीडियो? तो मैं आगे Bhimal पेन की ऐतिहासिक गाथा लाने वाला हूं। तो जिन्होंने भी अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे हमें Bhimal पेन का ऐतिहासिक गाथा देखने को मिलने वाली है। तो मिलते हैं अपन अगले वीडियो में, तब तक के लिए सेवा जोहार, जय सेवा, जय गोंडवाना, जय बड़ादेव।